Movie start करने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आपको वीडियो का एक्सप्लेनेशन पसंद आता है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इससे मेरा मोटिवेशन बना रहता है और मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की वीडियोस लाते रहता हूँ। इस मूवी में दिखाया गया है कि तुम्हारी डेस्टिनी में जो भी होने वाला होता है वो तुम्हें ज़रूर मिलता है। अगर तुम्हारी नीयत साफ और तुम नेक दिल इंसान हो तो तुम्हें अपनी डेस्टिनी से बहुत कुछ मिलता है। मूवी स्टार्ट होती है। मूवी के स्टार्टिंग में हमें सीन दिखाया जाता है पर्सिया के एक एम्पायर का, जहां पर कि एक राजा होता है और वो अपने छोटे भाई के साथ इस एम्पायर में राज करता है। जब वो एक दिन अपने राज्य के शहर पर निकला होता है तभी वहाँ पर वो एक लड़के को देखता है जिसमें कि एक योद्धा के लक्षण वो उस छोटे से बच्चे में देखता है। वो बच्चा उस राजा के गार्ड्स को चकमा देते हुए वहाँ से कितनी आसानी से भाग जाता है और वो बहुत टाइम तक अपने पीछे उन गार्ड्स को दौड़ाता है। फाइनली जब गार्ड उस बच्चे को पकड़ लेते हैं तो वहाँ पर राजा आ जाता है और उस बच्चे से पूछते हैं कि तुम्हारा क्या नाम है और तुम यहाँ किसके साथ रहते हो। तभी वो बच्चा बोलता है कि उसका नाम, वो बोलता है कि उसका नाम Dastan है। फिर राजा उसे अपने साथ अपने महल लेकर चले जाते हैं क्योंकि यही उसकी डेस्टिनी में होता है। आगे चलकर ये लड़का Prince Of Persia के नाम से जाना जाता है। फिर हमें कुछ टाइम के बाद का सीन दिखाया जाता है जबकि राजा के जो तीनों लड़के होते हैं वो अब काफ़ी बड़े हो गए होते हैं। एक दिन जब ये शहर पर निकले होते हैं तभी राजा का जो सबसे बड़ा लड़का होता है उसकी नज़र एक होली प्लेस पर पड़ती है जिसका नाम एल्टेमस होता है। पर राजा का जो सबसे छोटा लड़का होता है Dastan, वो हमेशा ही लोगों के बीच रहकर एक महान योद्धा बनने की हमेशा ही तैयारी करता है, जिस बात से राजा को भी उस पर हमेशा फख्र रहता है। फिर उसी रात राजा का जो भाई होता है Nizam, वो यहाँ पर राजा के बड़े लड़के से बोलता है कि जो उनके अंपायर के बगल में जो एल्टेमस अंपायर है वहाँ पर गैर कानूनी तरीके से हथियार बनाए जाते हैं, क्यों ना हम उन पर हमला करें। तभी राजा का जो बड़ा लड़का होता है वो भी सोचता है कि अपने फादर की नज़रों में एक अच्छा मौका है जिस उस अंपायर पर हमला करेगा और उसे जीत लेगा और अपने फादर को ये वाली न्यूज़ जाकर सुनाएगा। तो वो ज़्यादा कुछ सोचता नहीं है, सीधे ही बगल वाले एल्टेमस अंपायर पर वो हमला कर देता है। इस बात की जानकारी वहाँ की जो क्वीन होती है जिसका नाम तमीना होता है उसे भी पता चल जाता है कि उनके राज्य पर हमला हो गया है। तभी वो अपने राज्य को बचाने के लिए टेंस हो जाती है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि जो Dastan होता है वो अपने कुछ साथियों के साथ ईस्टर्न गेट से लगी जो बड़ी सी दीवार होती है वहाँ पर तक वो एंटर कर जाता है। फिर वो अपने कुछ साथियों के साथ अपनी फ्री स्टाइल टेक्निक के साथ वो उस दीवार पर आसानी से चढ़ जाता है और जैसे ही वो उस किले के अंदर एंटर करता है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वो सारे जो सैनिक होते हैं वहाँ पर एल्टेमस के, उन्हें मारना वो स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद वो उन सैनिकों से काफ़ी अच्छे से मुकाबला करते हैं और उसके बाद वो जो ईस्टर्न गेट होता है वहाँ पर वो ईस्टर्न गेट को खोल देते हैं, जिससे उनके भाइयों को पता चल जाता है कि Dastan किले के अंदर एंटर कर चुका है। और फिर वो अपने सैनिकों को बोलते हैं कि सारे के सारे ईस्टर्न गेट की ओर चलो। यहाँ पर जैसे ही सैनिक आदेश पाते हैं वो सभी ईस्टर्न गेट की ओर चल पड़ते हैं और उधर एल्टमस के अंदर से भी वहाँ के जो सैनिक होते हैं वो बाहर की तरफ आ रहे होते हैं। तभी हमें रानी को दिखाया जाता है जो अपने एक सैनिक मैजिकल खंजर देते हुए ये बोलती है कि प्लीज़ तुम इसकी सुरक्षा अपने आप से भी ज़्यादा करना। उसके बाद हमें Dastan को दिखाया जाता है जो अभी भी एल्टमस के सैनिकों के साथ फाइट कर रहा होता है। तभी हमें रानी का वो सैनिक भी दिखाया जाता है जिसको कि रानी ने बोला होता है कि तुम प्लीज़ इस खंजर को लेकर कहीं दूर चले जाओ। और तभी हम देखते हैं कि वो खंजर जब रानी का वो सैनिक Dastan के साथ लड़ रहा होता है तो वो गलती से नीचे गिर जाता है और फिर उसके बाद वो खंजर Dastan के हाथ लग जाता है। एक बार तो Dastan उसे देखता जब है उसे देखे ही रह जाता है। तभी हम देखते हैं कि जो एलेटमस वाले लोग होते हैं, वहाँ के जो सैनिक होते हैं, वो पर्सिया के सैनिकों का मुकाबला नहीं कर पाते, जिस वजह से उन्हें पर्सिया के सामने सरेंडर करना पड़ता है। तभी हमें दिखाया जाता है कि पर्सिया का सबसे बड़ा राजा होता है, वो रानी से बोलता है कि हम तुम्हें एक शर्त पर माफ़ करेंगे अगर तुम मेरे साथ शादी कर लेती हो तो। तो यहाँ पर रानी पहले तो रजिस्ट करती है, उसके बाद जब वो Dastan के पास वो मैजिकल खंजर देखती है तो वो हाँ कर देती है। जैसे ये वाली बात उनके फादर को पता चलती है, पर्सिया के जो किंग होते हैं, जैसे उनको ये पता चलता है कि उनके लड़के ने होली पैलेस एल्टमस पर आक्रमण कर दिया है, तो वो जल्दी से जल्दी एल्टमस आ जाते हैं और वहाँ पर आकर वो अपने लड़के को काफ़ी भला बुरा बोलते हैं क्योंकि एल्टमस एक होली प्लेस होता है। पर यहाँ पर उनका जो बड़ा लड़का होता है वो बोलता है कि जब तक मैं ये साबित ना कर दूँ कि एल्टमस गैर कानूनी हथियार बनाता था तब तक मैं तुम्हारे पास नहीं आऊँगा। पर राजा का जो सबसे बड़ा लड़का होता है वो अब अपने फादर के सामने तो आ नहीं सकता था, इसीलिए वो अपने छोटे भाई से बोलता है कि प्लीज़ तुम मेरे लिए मेरे फादर को ये गिफ्ट दे दो। जैसे ही Dastan अपने फादर को अपने बड़े भाई द्वारा गिफ्ट देता है तो वो एक जहरीली ड्रेस होती है, पर इस बारे में किसी को भी यहाँ पता नहीं रहता। और जैसे उसके फादर उस ड्रेस को पहनते हैं तो वो उस जहर की वजह से जलना स्टार्ट हो जाते हैं। तभी सारे सैनिक आकर उनकी हेल्प करना स्टार्ट करते हैं, पर कोई भी उन्हें बचा नहीं पाता। Dastan का भी यहाँ पर बोल रहा होता है कि प्लीज़ मेरे फादर की हेल्प करो, प्लीज़ मेरे फादर की हेल्प करो, पर सभी लोग ऐसा सोचते हैं कि Dastan की ही ये कोई चाल है जिसलिए वो अपने फादर को मारना चाह रहा होता है। पर यहाँ पर मौका पाते ही Dastan और तमीना वहाँ से भाग निकलते हैं। दूसरी ओर हम देखते हैं कि राजा का जो सबसे बड़ा लड़का होता है उसको लेटर मिल गया होता है कि उस ड्रेस की वजह से उसके फादर की डेथ हो गई है, यानी कि राजा का बड़ा लड़का वो अपने छोटे भाई पर ही अब शक करना स्टार्ट कर देता है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि तमीना अब Dastan के आसपास आने की कोशिश कर रही होती है क्योंकि उसके पास वो मैजिकल खंजर होता है। तभी जैसे ही तमीना के हाथ में वो मैजिकल खंजर पड़ता है तो Dastan गलती से उस मैजिकल खंजर के ऊपर लगे रूबी को दबा देता है, जिस वजह से टाइम पीछे रिवर्स हो जाता है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो मैजिकल खंजर होता था उसकी वजह से हम टाइम में पीछे जा सकते हैं। तभी जैसे ही Dastan उस मैजिकल खंजर के रूबी को फिर से दबाता है तो वो फिर से टाइम के पीछे चले जाते हैं, जहाँ पर अब Dastan को अच्छे से समझ आ गया होता है कि इस जो मैजिकल खंजर है उसका क्या काम होता है। तभी जैसे ही दोबारा से तमीना Dastan के पास जाती है, जैसे उस खंजर को हासिल करने ही वाली होती है, तो यहाँ पर Dastan बोल देता है कि जो भी तुम करना चाहती हो वो मुझे पता चल गया है, क्योंकि इस मैजिकल खंजर की मदद से टाइम में पीछे चला गया था। अब वो अपने चाचा के पास जाने वाला है और वहाँ पर उन्हें सब कुछ सच सच बताने वाला है। तभी ये लोग चलते चलते एक जगह पहुँचते हैं जिसका नाम गुलाम घाटी होता है। चलते चलते तमीना काफ़ी ज़्यादा थक जाती है, इसलिए वो बेहोश होने का नाटक करती है। जैसे ही Dastan उसके पास जाता है तो तमीना उसे बेहोश कर देती है और उसके पास से वो मैजिकल खंजर लेकर वहाँ से भाग जाती है। जैसे ही Dastan की आंख खुलती है उसके सामने गुलाम घाटी के वही लोग होते हैं और यहाँ पर Dastan को कैद करने की कोशिश करते हैं। तभी Dastan बोलता है कि मुझे कैद करने से कुछ नहीं होगा, मैं जिस लड़की का पीछा कर रहा था तुम जाकर उसे पकड़ो क्योंकि उसके पास बहुत सारा पैसा है। फिर गुलाम घाटी के ये सारे लोग उस लड़की पर हमला कर देते हैं और जैसे ही जैसे हम देखते हैं कि ये गुलाम घाटी के लोग उन दोनों को ही यहाँ पर कैद कर देते हैं। अब यहाँ पर जैसे तैसे वे दोनों भागने की कोशिश करते हैं, जहाँ से कि वे यहाँ से भागने में भी कामयाब हो जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि जैसे कि पर्सिया बहुत बड़ा एम्पायर होता है तो यहाँ पे बहुत सारे किंग्स उसे श्रद्धांजलि देने पर्सिया जा रहे होते हैं। तभी मौके का फ़ायदा उठाते हुए Dastan भी उनके जुलूस में शामिल होकर अपने अंकल तक वो लेटर पहुँचा देता है, जिससे कि वो उनसे मिलने के लिए एक जगह पर आ सके। तभी उसके अंकल जैसे ही Dastan से मिलने के लिए आते हैं तो यहाँ पर Dastan बताता है कि उसने अपने फादर को नहीं मारा, जिसने उन्हें स्ट्रीट से लाकर एक अंपायर में किंग बनाया, वो अपने फादर को कैसे मार सकता है। तो यहाँ पर Dastan बोलता है मैं ये प्रूव कर सकता हूँ कि मैंने उन्हें नहीं मारा। तभी यहाँ पर Dastan अपने अंकल को वो खंजर दिखाने की कोशिश करता है, पर यहाँ पर हमें पता चलता है वहाँ पर वो खंजर नहीं होता क्योंकि तमीना ने टाइम रहते उसे बदल दिया होता है। तभी Dastan को महसूस होता है कि उसके अंकल के हाथ जले हुए हैं और उनके हाथों में खून लगा हुआ है।
Dastan जब इसकी वजह जानने की कोशिश करता है तो उसके अंकल बोलते हैं कि जब राजा के जहरीले कपड़े वो निकालने की कोशिश कर रहे थे तभी उसके हाथ ऐसे जल गए थे। पर Dastan को यहाँ पर पता चलता है कि उस टाइम तो उसके अंकल वहाँ मौजूद ही नहीं थे, तो यहाँ पर उसे अपने अंकल पर पूरा शक आ जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि जो उसके अंकल होते हैं वो Dastan पर हमला करवा देते हैं और दूसरी ओर जो Dastan का भाई होता है वो भी Dastan पर हमला कर देता है। फिर उसके बाद हमें एक और जगह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि उसके जो अंकल होते हैं उसने कुछ अपने सीक्रेट सैनिकों को पाल के रखा होता है जो इमरजेंसी में Nizam की हर बात को फॉलो करते हैं। दूसरी ओर हम देखते हैं कि Tamina उस मैजिकल खंजर को लेकर भाग गई होती है, तो यहाँ पर Dastan को पता चल जाता है कि वो कहाँ गई होगी। तभी Dastan उसका पीछा करते हुए उस रेतीली जगह पर आ जाता है क्योंकि Tamina एक हिंदुकुश मंदिर की ओर जा रही होती है। तभी Tamina हमको यहाँ पर उस मैजिकल खंजर के बारे में बताना स्टार्ट करती है कि आज से बहुत सालों पहले जब पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा पाप बढ़ गया था तो यहाँ पर देवताओं ने एक सैंडस्टॉर्म बनाया था जिसकी रेत उन्होंने इस मैजिकल खंजर में डाल दी थी। तभी यहाँ पर Dastan भी अपने बारे में बताना स्टार्ट करता है कि उसके फादर हमेशा से ही ये बोला करते थे कि उसके भाई ने ही एक बार उसकी जान बचाई है। और Dastan अब ये सब कुछ समझ गया होता है कि क्यों Nizam उस मैजिकल खंजर के पीछे पड़ा हुआ है, क्योंकि वो समय में पीछे जा सके और जब लायन उस पर अटैक कर रहा होता है तो वो अपने भाई को ना बचा सके, ताकि वो हमेशा ही उस अंपायर पर अब राज कर सकता था। जब ये बात Nizam समझ जाता है कि Dastan को सब कुछ पता चल गया है तो वो उस पर हमला करवा देता है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि जैसे Dastan और Tamina मंदिर की ओर बढ़ ही रहे होते हैं तभी वहाँ पर गुलाम घाटी के लोग आकर उन्हें फिर से पकड़ लेते हैं। पर रात को जब सभी ये लोग सोए रहते हैं तो यहाँ पर Nizam के जो सीक्रेट सैनिक होते हैं वे अपने टॉक्सिक स्नेक से उन लोगों पर हमला करना स्टार्ट कर देते हैं। तभी यहाँ पर जो गुलाम घाटी के राजा का राइट हैंड होता है एक स्नेक उस पर आकर हमला कर देता है। पर जैसा कि हम सभी जानते हैं Dastan एक बहुत अच्छा योद्धा भी है, तो वो मैजिकल खंजर की पावर से टाइम में पीछे जाता है और सभी सांपों की पोजीशन को वो देख लेता है और फिर उसके बाद उन सभी सांपों को वो मार देता है। उसके बाद Dastan को ये पता भी चल जाता है कि किन लोगों ने उन पर हमला किया होता है। उसके बाद नेक्स्ट डे ये सभी लोग मंदिर को जाने के लिए निकल पड़ते हैं, पर जैसे ही ये लोग मंदिर में पहुंचते हैं वे देखते हैं कि यहाँ पर किसी ने उन मंदिर में रहने वाले सभी लोगों को पहले ही मार दिया है। ये काम उन सैनिकों का ही होता है जिसे कि Nizam ने Dastan को ख़त्म करने के लिए भेजा होता है। तभी जैसे ही Tamina मंदिर के अंदर जाती है वहाँ पर भी सारे लोग मरे होते हैं। जैसे ही Dastan उस मंदिर से बाहर आता है तो यहाँ पर पर्सिया का छोटा राजा यानी कि Dastan का जो छोटा भाई होता है वो वहाँ पर पहुँच जाता है और वो Dastan से वहीं पर रुकने के लिए बोलता है और वो बोलता है कि इस बार तुम नहीं बचोगे। तो यहाँ पर Dastan बोलता है कि हमारे यहाँ पहुँचने से पहले ही इन लोगों की जान जा चुकी थी और इन सब के पीछे कौन है मैं अच्छे से जानता हूँ, पर इन लोगों में बात हो ही पाती तभी वहाँ पर आसमान से तीर चलना स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे कि जो Dastan का छोटा भाई होता है वो बाहर निकलता है तो उस पर भी हमला हो जाता है। अब यहाँ पर गुलाम घाटी का जो राजा होता है वो भी लड़ाई में इनका साथ देता है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि अब तमीना और Dastan उस गुफा के अंदर चले जाते हैं जहां पर कि वो मैजिकल खंजर को रखने ही वाले होते हैं। तभी यहाँ पर Nizam का जो सैनिक होता है वो वहाँ पर आकर तमीना के हाथ से वो मैजिकल खंजर छीन लेता है और तभी तमीना यहाँ पर बेहोश हो जाती है और एक बड़ा सा स्नेक आता है और उस मैजिकल खंजर को वहाँ से लेकर चले जाता है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि वो सैनिक वहाँ आ गया है, सांपों को कंट्रोल करके लास्ट टाइम उन पर हमला कर रहा होता है। तभी वो सैनिक जाकर Nizam को वो खंजर पकड़ा देता है, जिसे देखकर Nizam काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और इस बात से उन लोगों को पता चल जाता है, यानी Dastan और तमीना को पता चल जाता है कि अब खंजर कहाँ होगा। तभी यहाँ पर गुलाम घाटी का जो सैनिक होता है, यानी राजा का जो राइट हैंड होता है, वो डिसाइड करता है कि वो इस बार उस खंजर को लेने जाएगा। तभी जैसे वो महल के अंदर एंटर करता है तो वो खंजर हासिल कर भी लेता है, पर खंजर हासिल करने में वो अपनी जान भी गंवा देता है। पर मरते मरते वो खंजर को Dastan के हाथों में सौंप के चले जाता है। जैसे ही उस खंजर को Dastan और तमीना पाते हैं तो वे सीधे अपने राजा के पास जाते हैं, यानी कि पर्सिया जाकर अपने बड़े भाई को वो सारी सच्चाई बता देता है और वो बोलता है कि अगर तुम्हें मुझ पर यकीन ना हो तो मैं अपनी जान दे देता हूँ, पर मेरे मरने के बाद तुम इस खंजर के लगे ऊपर जो रूबी है उसे तुम दबा देना। जैसे ही वो Dastan की बात सुनता है तो वो अब Dastan पर भरोसा करता है, पर तभी यहाँ पर उसके uncle Nizam आ जाते हैं। पर वो Nizam से अब चिढ़ता था, इस वजह से वो उन पर ध्यान नहीं देता। जैसे Dastan अपनी जान लेता है तो वो रूबी को दबा देते हैं। जैसे वो रूबी को दबाते हैं तो फिर से टाइम में पीछे चले जाते हैं और जैसे ये लोग प्रेजेंट में आते हैं तो जैसे Dastan अपनी जान लेने ही वाला होता है तो यहाँ पर राजा बोलता है कि मैंने सब कुछ देख लिया है, तुम्हें अपनी जान देने की ज़रूरत नहीं है। तभी यहाँ पर Nizam सब कुछ समझ जाता है और वो अपने सैनिकों के साथ अपने राजा पर ही हमला करवा देता है, यानी कि उसे वो मरवा देता है। और उसके बाद उस मैजिकल खंजर को लेकर वहाँ से वो उसी जगह पहुँचने की कोशिश करता है जहाँ पर से कि उसके लिए वो रेत ला सके। तभी यहाँ पर तमीना Dastan के साथ उसी जगह पर जाती है, पर उस जगह पर तमीना के अलावा और कोई भी नहीं जा सकता था, क्योंकि तमीना वहाँ पर उस मैजिकल खंजर की गार्डियन होती है। तो जैसे ही वे लोग वहाँ पर जाते हैं, गलती से एक पत्थर आकर रेत में गिरता है, जिससे कि सारी रेत बहना स्टार्ट हो जाती है, जहाँ पर कि वो जो रास्ते होते हैं वो सभी अब डिस्ट्रॉय हो चुके होते हैं। दूसरी ओर हम देखते हैं कि अब Nizam भी वहाँ पर पहुँच चुका होता है और वो उस खंजर के साथ पूरी की पूरी अपनी लाइफ को चेंज करने की कोशिश करता है। तभी यहाँ पर Nizam Tamina को नीचे धक्का मार देता है। Dastan उसे बचाने की कोशिश तो करता है पर उसे बचा नहीं पाता। यहाँ पर Tamina की मौत हो जाती है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि जैसे ही Nizam उस खंजर को सैंड पोर्टल पर जैसे ही वो खंजर लगाता है तो यहाँ पर सब कुछ बदल जाता है। उसके बाद सारी सिचुएशन उसी टाइम पर आकर रुक जाती है जहाँ पर कि फर्स्ट टाइम इन्होंने एलिमेंट पर हमला किया होता है। तभी हमको Dastan को दिखाया जाता है जिसके हाथ में वो मैजिकल खंजर होता है और वो अब सब कुछ समझ गया होता है कि ये जो वॉर है वो किसने करवाई है और क्यों करवाई है। तभी वो अपने राजा को जाकर ये सारी सच्चाई बताने की कोशिश करता है। तो इस वजह से जो Nizam होता है वो Dastan पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है क्योंकि अब उसका प्लान सक्सेस नहीं हो सकता था, इसलिए वो Dastan पर हमला कर देता है। पर Dastan के वार से वो नीचे गिर जाता है और वो फिर से जब Dastan पर हमला करने ही वाला होता है तो Dastan का बड़ा भाई उसे अपने एक खंजर से मौत के घाट उतार देता है। उसके बाद वो राजा Tamina के पास जाता है और उसे उसके इस काम के लिए सॉरी बोलता है और वो बोलता है कि अगर आप चाहो हम एक दूसरे से रिलेशन फ्रेंडली बना सकते हैं, जैसे कि आप मेरे भाई से शादी कर लो और मैं आपके राज्य को छोड़कर चला जाऊंगा। तभी यहाँ पर Dastan आता है और वही खंजर वो उस रानी को देता है, जिसे देखकर रानी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और वो ये बोलती है कि तुम मुझ पर भरोसा क्यों कर रहे हो, क्यों तुम मुझसे शादी करना चाहते हो। तो उसे नहीं पता रहता इस बारे में कुछ भी, पर यहाँ पर Dastan को सब कुछ पता रहता है क्योंकि उसने एक अपनी पूरी लाइफ रानी के साथ बिताई होती है। फिर उसके साथ ये दोनों मिल जाते हैं और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो कोई आदमी जो सच्चा और अच्छा होता है वो अपनी एक ही लाइफ में हज़ार लाइफ की ज़िंदगी जी लेता है, और कोई जो मक्कार आदमी होता है उसके लिए हज़ार लाइफ भी एक लाइफ को जीने के लिए कम पड़ जाती है। तो यहाँ पर Nizam जो होता है वो काफ़ी गंदा होता है, वो सेल्फिश होता है, क्योंकि उसका भाई हमेशा ही उसकी तारीफ़ किया करता था कि कैसे बचपन में उसके छोटे भाई ने उसकी जान बचाई है। पर Nizam हमेशा ही अंपायर चाह रहा होता है, जिस वजह से वो अपने ही भाई के साथ गद्दारी कर देता है। तो यहाँ पर सीखने को ये मिलता है, अगर आप सच्चे और अच्छे हो, अगर आप नेक दिल हो, तो आप हज़ार ज़िंदगियाँ एक ही ज़िंदगी में जी सकते हो। जैसे कि एग्ज़ाम्पल होता है यहाँ पर Dastan, जो स्ट्रीट से आया रहता है पर उसका दिल सच्चा होता है, जिस वजह से राजा उसे अपने घर लेकर जाता है। वहाँ पर वो अपनी अच्छाई के चलते सबका दिल जीतने के साथ साथ वो एलिमेंट की रानी के साथ शादी भी कर लेता है। और जो पहले से ही यहाँ पर एम्पायर का राजा होता है, यानी कि जो पर्सिया का जो राजा का भाई होता है वो राजा होने के बाद भी राजा नहीं बन पाता क्योंकि उसका दिल साफ नहीं होता। तो आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपने आप का ख्याल रखें।